हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए सेशन में। और इसमें हम लोग करने वाले हैं computer का जो नेक्स्ट चैप्टर है, ये आपका रहेगा चैप्टर नंबर इलेवन। इलेवेंथ चैप्टर है ये। इससे पहले आपका ऑलरेडी दस चैप्टर करवा दिया गया है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। बिल्कुल आपके आ, ये जितने भी एग्जाम होते हैं उसके लिए इम्पोर्टेंट तो है ही, खास करके ये JSSC का जो है सीजीएल, जिसमें आपका ट्वेंटी क्वेश्चन पूछा जाएगा डायरेक्ट computer से, उसके लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप बिल्कुल इस सेशन को पूरा देखिए और इससे पहले आपका प्लेलिस्ट मिल जाएगा इस चैनल पे, वहाँ से जाइए, Computer Awareness करके आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा और लिंक भी इसका दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं और जाके सारे सेशन को सिस्टमेटिक वे में देख लीजिए, तो आपका बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी हो जाएगा। जो आप पढ़ रहे हैं वो पढ़ते रहिए, साथ में इस वीडियो को भी देखिए, ताकि जितने भी क्वेश्चन आपको पूछे, जैसे यहाँ पे देखिए आपका S B I clerk, I B P S, R B I, तो अच्छे खासे स्टैंडर्ड एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन यहाँ पे आपको कवर करवाया जा रहा है। तो चलिए देखिए, आज का इस सेशन में हम लोग कवर करेंगे database, जो कि महत्वपूर्ण है। ये जैसे आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंपॉर्टेंट था, फिर आपका विंडोज ओएस इंपॉर्टेंट था, विंडोज़ ऑफिस इंपॉर्टेंट था, उसी तरह ये भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ऐसे भी आपको <clears throat> किसी अन्य एग्जाम के लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं database Concept के बारे में। एक एक क्वेश्चन को हम लोग कवर करेंगे। इसमें जो पहला क्वेश्चन दिया गया है वो है आपका फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्मेट में दिया गया है। ये computer checks the fill in the blanks, यहाँ पे बताना क्या होगा, of user name and password for a match before granting. तो क्या फिल होगा, देखिए ऑप्शन दिए गए आपके website, backup file, network, database. तो देखिए क्या बोल रहा है, computer चेक्स द database, क्या हो जाएगा, database हो जाएगा। Database of user name and password for a match before granting. जैसे कि आप कुछ भी लॉगिन करते हैं तो उससे पहले आपको वहाँ पे आप डालते हैं उसमें यूज़र नेम, जैसे अभी जो भी आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें यूज़र नेम डालते हैं, फिर पासवर्ड डालते हैं। तो computer कहाँ से वो चेक करता है, तो database में वो आपका डिटेल्स ऑलरेडी पहले से स्टोर है, तो वो आपको ग्रांट करने से पहले, लॉगिन देने से पहले वो database से मैच करता है कि जो आप इन्फॉर्मेशन उसमें पुट किए हैं वो करेक्ट है कि नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका database. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये भी फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्मेट में है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, is a collection of data that is stored electronically as a series of record in a table. तो क्या होगा इसका आंसर, तो सिंपल सा आंसर हो जाएगा इसका database. Database क्या होता है? A database is a collection है of data that is stored electronically. क्या रहता है वो? फिजिकली तो रहता नहीं कुछ, जो भी है वो इलेक्ट्रॉनिकली रहता है, मतलब डिजिटल फॉर्म में रहता है। सीरीज ऑफ रिकॉर्ड, बहुत सारे रिकॉर्ड। जैसे आप कोई फॉर्म भर रहे हैं तो आपका यूजर नेम पासवर्ड रजिस्टर्ड है, उसी तरह आपके तरह हज़ारों या लाखों स्टूडेंट हैं, उनका भी वो जो भी डेटा है वो स्टोर्ड है। तो क्या है वो database, क्या है वो कलेक्शन है डेटा का। चलिए समझ में आ गया होगा, सिंपल सा चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें, a collection of inter related record is called. अब कोई भी एक दूसरे से सिमिलर, इंटर रिलेटेड का मतलब जुड़ा हुआ, कनेक्टेड या सिमिलर जैसा कुछ डेटा है, उस रिकॉर्ड को हम लोग क्या बोलेंगे? तो उसको सिंपल सा है, database बोलेंगे। अब जैसे इसका सिंपल सा एग्जांपल है, देखिए जैसे अब पेन, आपके पास बहुत सारे पेन हैं, तो वो आप एक, एक साथ रखेंगे तो वो एक तरह से क्या हो गया, पेन। अब जैसे कोई आप कुछ स्टोर रखते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपका लैपटॉप है, लैपटॉप में आप कोई सॉन्ग स्टोर कर रहे हैं तो किसी एक फाइल या फोल्डर में रखिएगा तो वो उसके लिए क्या हो गया, वो एक तरह का database हो गया जहाँ पे इंटर रिलेटेड है, मतलब सॉन्ग है तो सारे एक सिमिलर फाइल है। उसी तरह आपके पास कोई फाइल है, जैसे PDF फाइल है, बहुत सारे बुक का नोट्स का आपके पास PDF फाइल है, तो वो क्या हो गया, वो एक दूसरे से मतलब इंटर रिलेटेड है, तो वो आपका एक जगह रहेगा, तो वो क्या हो गया, database. और ये देखिए आरबीआई ग्रेड बी 2012 में पूछा गया, तो अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें, which of the following is the organised collection of large amount of interrelated data stored in a meaningful way used for a manipulation and updating. Simple सा क्वेश्चन है, आईबीपीएस क्लर्क मेंस 2017 में पूछा गया है। इसका आंसर हो जाएगा सिंपल सा वही हम लोग देखिए कितने तरह से database को क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। तो आप देखिए किसी भी तरह से आपको वहाँ क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बनाने में सक्षम, अ, सक्षम रहिएगा। तो आप इसको, अ, एक बार पूरा देख लीजिए और प्रैक्टिस कर लीजिए और सेट प्रैक्टिस कीजिए। नज़दीक अब एग्जाम बहुत सारा, अ, जो भी एग्जाम है आपके बहुत नज़दीक आ गए हैं, तो जितना ज़्यादा सेट प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आपको बेनिफिट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Item such as names and address are considered as. कोई भी आइटम है, नेम्स है, एड्रेस है, वो उसको क्या कंसिडर करेंगे? तो उसको हम लोग करेंगे data, as a data consider करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which type of database organise the data in the form of tree with a nodes. क्या बोल रहा है, विच टाइप ऑफ database, कौन सा टाइप है database का जिसमें ऑर्गेनाइज रहता है data in the form of tree with nodes. कोई ट्री है फिर उसमें बहुत सारे नोट्स हैं, इस, इस फॉर्मेट को database को क्या बोलेंगे? ये अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। तो इसका सही जवाब होगा हायरार्किकल database. ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। अगर थोड़ा सा स्टैंडर्ड क्वेश्चन पूछना होगा तो ये एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन में आएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the database store information in, जो database है वो इंफॉर्मेशन किसमें स्टोर करता है। और ये देखिए I B P S P O में पूछा गया है, मतलब कि ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो ये जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, वो किस तरह से करता है, रोज और कॉलम से। जस्ट लाइक आप विंडोज़ एक्सेल जो हम लोग पढ़े थे उसमें क्या होता है, तो इसमें भी database में क्या इस तरह का रोज और कॉलम में स्टोर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। तो चलिए इसको कवर करते हैं। To locate a data item for a storage is, क्या बोल रहा है, to locate a data item for a storage is, तो इसका सही जवाब हो जाएगा फेच। फेच करने का मतलब कोई भी डेटा स्टोर है तो उसको लोकेट करेगा, तो मतलब जैसे कुछ स्टोर है, जैसे देखिए आप साइट पे भी अगर लॉगिन करते हैं तो थोड़ा सा वो टाइम लेता है, तो वो क्या कर रहा है उसमें फेच करता है डेटा। सिंपल सा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, device that could be use to input data into database, कौन सा डिवाइस यूज होता है database में एंट्री करने के लिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो किससे हम लोग इनपुट कर सकते हैं, माउस से कर सकते हैं, कीबोर्ड से कर सकते हैं और टच स्क्रीन से कर सकते हैं। तो ये है आपका डिवाइस, ठीक है, जिसके थ्रू हम database में डेटा इन, इन कर इनपुट मतलब डाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें पूछा गया आपसे इन अ रिलेशनल database, क्या है, एक रिलेशनल database है, a data structure that organises the information about a single topic into row and column is. देखिए कोई एक रिलेशनल database है, उसमें क्या बोला, जो डेटा स्ट्रक्चर है ऑर्गेनाइज है इंफॉर्मेशन अबाउट ए सिंगल, कोई टॉपिक पे रो और कॉलम है, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप लोग में से जो भी बैकग्राउंड आपका computer रहा है पढ़ाई का, उनको ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा, और जो नहीं समझ में आया जिनको, तो आप देखिए सिंपल सा है, कुछ ये नहीं है, उसको सिंपल सा टेबल बोलेंगे। जो रोज़ और कॉलम है, मतलब इस तरीके से जो डेटा है स्टोर, उसको ओवरऑल क्या बोलेंगे, तो इसको टेबल बोलेंगे database के लैंग्वेज में। फिर है आपका आ, एक सेकंड, नेक्स्ट क्वेश्चन जब तक आप लोग पढ़िए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें दिया गया है, The smallest unit of information about a record in a database is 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 called है। क्या बोलते हैं? स्मॉलेस्ट यूनिट है कोई इंफॉर्मेशन का अबाउट रिकॉर्ड इन कोई भी database में एक रिकॉर्ड है उसका स्मॉलेस्ट यूनिट को हम लोग क्या बोलेंगे? सिंपल सा क्वेश्चन है, होप उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा स्मॉलेस्ट यूनिट को बोलते हैं फील्ड। ध्यान रखिएगा ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है database का, ये क्वेश्चन और इससे पहले वाला क्वेश्चन यही सब पूछेगा आपसे अगर database से क्वेश्चन पूछा गया तो। और ये क्वेश्चन आपको Jssc नहीं बल्कि अन्य एग्जाम जहाँ पे computer, यहाँ पे कि जेपीएससी में भी कुछ क्वेश्चन आपको पीटी में क्वेश्चन पूछा जाता है computer के लिए, computer से, तो वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ध्यान रखिएगा, ऐसा पढ़िए कि आपका मतलब ऐसा पढ़ा हुआ सिर्फ एक एग्जाम नहीं बल्कि अन्य एग्जाम में भी ये काम आए। तो नेक्स्ट देखिए फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में है, क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, आर द डिस्टिंक्ट आइटम क्या है, आर डिस्ट किसको बोल रहा है यहाँ पे, that don't have a much meaning to you in a given context. चलिए तो इसमें से बोला गया कि फील्ड, डेटा, क्यूरीज, प्रॉपर्टीज ये जो दिया गया है इसमें बोला distinct item that don't have much meaning, कुछ ज़्यादा मीनिंग नहीं you in a given context. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फील्ड। ध्यान रखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फील्ड हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका the cardinality property of a relation refer to the, एक कुछ प्रॉपर्टी होता है कार्डिनलिटी प्रॉपर्टी बोलते हैं रिलेशन का, तो वो क्या होता है, क्या मतलब उसका, क्या रेफर करता है? तो ये इसका सही जवाब होगा number of rows. Cardinality property क्या रेफर करता है, नंबर ऑफ रोज, मतलब कि रोज में कितने नंबर है। फिर rows of relation is called relation, relation का मन, कहने का मतलब टेबल, एक तरह से टेबल को ही रिलेशन बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। तो rows of relation are called, rows of relation are called, जो रोज रहता है रिलेशन में उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं टपल। ध्यान रखिएगा ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा database के बारे में जिनको भी जान, तो ये बिल्कुल बाकी होंगे उसको टपल बोलते हैं। रोज को क्या बोलते हैं, टपल। फिर है आपका ज़्यादा नहीं है इस तरह के आपको पाँच छः टर्म मिलेंगे, आपको बस वही याद करना है तो आपको पूरा database आपका कवर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका collection of related files files, कोई एक कलेक्शन है रिलेटेड फाइल्स का, मतलब एक तरह फाइल्स का कलेक्शन है, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, तो ध्यान रखिएगा उसको बोलेंगे रिकॉर्ड। यही देखिए जैसे इसमें रिकॉर्ड, टप्पल, रोज, फील्ड्स, फिर यहाँ पे टेबल, यही सब आपको चार पांच कीवर्ड है जो आपको ध्यान रखना है, यही सबसे क्वेश्चन पूछा जाएगा अगर database से क्वेश्चन पूछा गया तो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं सिक्सटीन नंबर, इसमें क्या है, इसमें पूछा गया है in the relational modes cardinality is termed. Relational modes में कार्डिनलिटी का मतलब क्या हुआ? सिंपल सा क्वेश्चन है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका number of tuples. Next question है क्वेश्चन नंबर 17, इसमें आपसे पूछा गया है which of the following contains information about a single entity in the database like person, place, event और थिंग्स। जैसे कि देखिए पर्सन, प्लेस, इवेंट, ये एक सिंगल एंटिटी है, तो इसका इंफॉर्मेशन कहाँ पे रहेगा, ये सिंपल सा पूछा गया है कहाँ पे रहेगा ये, तो ये रहेगा आपका रिकॉर्ड में, ध्यान रखिएगा। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। ये जितने भी ला-, लास्ट 5-6 क्वेश्चन जो हम लोग आगे बढ़ रहे हैं सारे इंपॉर्टेंट है, database में यही महत्वपूर्ण है, यही पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका DBMS is comprised of a table that made up a row called, तो फिल इन ब्लैंक्स भरना है, दो है तो देख लेते हैं, इसका भर के आपको बताता हूँ। चलिए तो देख लेते हैं, अ, इसमें हो जाएगा आपका रिकॉर्ड, ठीक है, और इसमें हो जाएगा फील्ड। तो देखिए कौन से ऑप्शन में रिकॉर्ड और फील्ड दिया गया है, तो आंसर ये हो जाएगा आपका, आ, ये, आ, 2 नंबर। तो अब देखिए सेंटेंस पढ़ते हैं। DBMS is comprised of a table that made up of rows called, rows को क्या बोलेंगे, रिकॉर्ड बोलेंगे, एंड कॉलम को क्या बोलेंगे, फील्ड। सिंपल सा इसको आपको ध्यान रखना है आपको कि रोज को हम लोग देखिए R for rows, R for record, rows को रिकॉर्ड बोलेंगे, और कॉलम सी फॉर कॉलम और सी, और तो कॉलम को क्या बोलेंगे, फील्ड बोलते हैं। तो सी, सी, मतलब इसको सीक्वेंस में अगर देखें तो सी के बाद एफ आता है, मतलब एफ इन द, मतलब सीक्वेंस इसके बाद नहीं आता पर इसके आगे ही आता है। तो इस तरीके से आप याद रखिएगा, आप एक भी याद रख लीजिए तो हो जाएगा आपका। रोज फॉर रिकॉर्ड कर लीजिए, आर फॉर आर और सी फॉर एफ, ऐसे करके याद कर लीजिए तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा किसके लिए रिकॉर्ड था किसके लिए फील्ड था। तो ध्यान रखिएगा, आर आर कर लीजिए, हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। इसमें पूछा गया है what is, uh, what is stored question about information in database, what is stored question about information in database. और ये क्वेश्चन एस बी आई क्लर्क में पूछा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, उसको क्या बोलते हैं, क्यूरी बोलते हैं। मतलब सिंपल सा है कि कोई भी इंफॉर्मेशन उसको करना है तो क्वेश्चन अगर मतलब उस database के फॉर्म में क्वेश्चन को क्या बोलते हैं, क्यूरी बोलते हैं, कि क्यूरी फाइंड, फाइंड कीजिए या क्यूरी फायर कीजिए, ऐसे बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 20, इसमें है a person, a program that generally has more user friendly, a program that generally has more user friendly interface than a DBMS is called, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फॉर्म।
क्या बोल रहा है, program that generally has more user friendly. कोई एक प्रोग्राम है जो बहुत ही ज़्यादा यूजर फ्रेंडली है इंटरफेस देन ए डीबीएमएस, तो डीबीएमएस से ज़्यादा यूजर इंटरफेस उसका अच्छा है तो वो हो जाएगा यूजर फ्रेंडली है, तो उसको बोलते हैं फॉर्म। नेक्स्ट है which of the following object are content in database. कौन सा ऑब्जेक्ट होता है database में, तो इसमें जो रहता है वो रहता है आपका, हम्म, देखिए यहाँ पे टेबल तो रहता ही है, फॉर्म भी रहता है, क्यूरी भी, तो सारे हो जाएगा आपका, all of the, all of these हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following places the common data element in order from smallest largest, smallest to largest. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 22 का थ्री, थ्री हो जाएगा आपका इसका, जैसे करेक्टर, फील्ड, रिकॉर्ड, फाइल और database, ये आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है आपका what is the overall term for creating, editing, formatting, storing, retrieving text. मतलब देखिए ये सारे चीज़ करने के लिए ओवरऑल टर्म कौन सा यूज होगा, जैसे देखिए, अ, क्रिएट करेंगे, एडिट करेंगे, फॉर्मेट करेंगे, स्टोर करेंगे, रिट्रीव करेंगे टेक्स्ट, अ, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, तो ये सारे के लिए सिंगल टर्म क्या होगा, तो इसके लिए हो जाएगा database मैनेजमेंट। इसी को बोलते हैं डीबीएमएस, database मैनेजमेंट सिस्टम, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका 24। 24 में आपसे पूछा गया है <clears throat> the database administrator function in a organisation is. आप बताइए कि कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे database एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे आप, अ, ऐसे सिविल सर्विस वगैरह में या इन जनरल सर्विस में एडमिनिस्ट्रेशन रहता है, एडमिनिस्ट्रेटर रहते हैं, उनका एक काम रहता है, तो वैसे ही database एडमिनिस्ट्रेटर होता है। तो database एडमिनिस्ट्रेशन का ऑर्गेनाइजेशन में काम क्या है, फंक्शन क्या है, ये आपको बताना है। तो उसका काम क्या है, देखिए, to be responsible for the technical aspect of managing the information content in organisational database. उसका काम ये है कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन में, अ, database है उसको इंफॉर्मेशन को टेक्निकल जो भी मैनेजमेंट करना है उसको वो उनका देख रेख करना एक तरह से टेक्निकली वो उनका काम है, किसका, database एडमिनिस्ट्रेटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 25। इसमें पूछा गया आपसे कि the code that relational database management system use to perform their database task is refer to as. बताइए कौन सा कोड यूज होगा रिलेशनल database में management system use to perform their database task, जो भी database उसको टास्क को, अ, परफॉर्म करने के लिए, तो ध्यान रखिएगा इसका करेक्ट आंसर होगा S Q L. S Q L code use होगा, ध्यान रखिएगा। और बताइए आप लोग कि एस क्यू एल का फुल फॉर्म क्या होता है, सोचिए। अगर नहीं बताएगा तो फिर मैं बताऊंगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका इन जनरल competitive exams में भी पूछा जाता है कि एस क्यू एल क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा इसका। नेक्स्ट है D B M S help to achieve. D B M S क्या अचीव करने के लिए हेल्प करता है? तो इसका सही जवाब है बोथ वन एंड टू, यानी कि डेटा इंडिपेंडेंस और सेंट्रलाइज कंट्रोल ऑफ डेटा दोनों के लिए डी बी एम एस, अ, मतलब हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा which out of, uh, which out of the following is not a D B M S software. मतलब कहने का मतलब जो जितने भी नाम दिए गए हैं इसमें से कौन सा D B M S software नहीं है, ध्यान रखिएगा नहीं पूछा गया है। तो इसका सही जवाब होगा कौन सा होगा, ये हो जाएगा database 2000, ये नहीं है। बाकी आपका, अ, डी बेस, फॉक्स प्रो, ओरेकल, साइबेस, तो इसमें से तो आपका ओरेकल का तो नाम 100% सुने होंगे आप लोग, कुछ कुछ साइबेस का भी पूछे होंगे, और ये दोनों तो था ही पहले का, तो आप ओरेकल से तो वाकिफ होंगे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। In which the database can be, uh, restored, in which the database can be restored up to the last consistent state after the system failure. तो इसका सही जवाब आपके लिए है रिकवरी। क्या हो रहा है, अ, अगर सिस्टम फेलियर हो गया तो डेटा को कैसे स्टोर करेंगे, मतलब कि रीस्टोर करेंगे, तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, रिकवरी करेंगे। computer में आप लोग भी देखें रिकवरी ऑप्शन रहता है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स है, आपको बताना है provides total solution to reduce data redundancy, data redundancy, inconsistency, dependence, unauthorised access. कहना है कि क्या सॉल्यूशन है ये सब रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए। रिडंडेंसी का मतलब होता है रिपीटिशन, मतलब एक डेटा बार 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 बार, जैसे कोई मान लीजिए, अ, कोई फाइल है उसमें किसी का आपका एड्रेस सेव है, तो बार बार रिडंडेंसी, एक ही चीज़ बार बार ना सेव हो, तो वो रिडंडेंसी को कम करने के लिए, फिर inconsistency, dependence and unauthorised access को, ये सबको रिड्यूस करने के लिए। तो इसका सही जवाब, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा इसमें। तो इसका सही जवाब होगा प्रोटेक्शन पासवर्ड। नेक्स्ट है आपका periodically adding, changing and deleting file record is called. मतलब एक सिस्टमेटिक या पीरियोडिक वे में ऐड करना, चेंज करना, डिलीट करना, अ, फाइल रिकॉर्ड इज कॉल्ड। तो उसको क्या बोलेंगे, क्या क्या करना है, चेंज करना है, डिलीट करना है और, अ, और, अ, ऐड करना है। तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम लोग अपडेटिंग।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी वन। इसमें पूछा गया आपसे architecture of database management can be viewed at, तो इसका सही जवाब होगा थ्री लेवल्स। कहने का मतलब जो आर्किटेक्चर होता है database मैनेजमेंट का, जैसे किसी भी बिल्डिंग का आर्किटेक्चर या कुछ उस तरह, तो वो किस तीन लेवल पर रहता है, ये ध्यान रखिएगा, थ्री लेवल पर रहता है। अगर आगे क्वेश्चन मिलता है ठीक, नहीं तो आप अगर इसको पढ़ना चाहते हैं तो आप इसके लिए आर्किटेक्चर ऑफ डीबीएमएस करके आप देख सकते हैं, गूगल कर सकते हैं अगर ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो, नहीं तो टाइम कम है तो आप सीधा क्वेश्चन को पढ़िए, आंसर देखिए और याद कर लीजिए कि डीबीएमएस में कितना आर्किटेक्चर लेवल रहता है, तो थ्री रहता है। बस इतना ही ध्यान में रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर, इसमें आपसे पूछा गया है A collection of conceptual tools for describing data relationship, uh, semantics and constraint is referred to as, तो इसका सही जवाब होगा आपका डेटा एंड मॉडल। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स करना है, तो इसमें आपको हम्म, कौन सा हो जाएगा, is one reason for problem data integrity, तो इसके लिए हो जाएगा डेटा अवेलेबिलिटी कांस्टेंट, ये आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है फिर से फिल इन द ब्लैंक्स है आपको, इसमें पूछा गया है means that the data content in a database acute and accurate and reliable. इसका मतलब, मतलब कौन से टर्म का मतलब होगा कि जो डेटा कंटेंट है database में वो एक्यूरेट और रिलायबल है, भरोसेमंद है, तो इसका सही जवाब होगा डेटा इंटीग्रिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following contains data description and define the name, data type and length of each field in the database. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डेटा डिक्शनरी। नेक्स्ट है सीधा सीधा क्वेश्चन, इसलिए जल्दी जल्दी करवा दे रहा हूँ। An advantage of the database management approach is, database management approach का एडवांटेज क्या है? लॉजिक वाइज क्वेश्चन है, बताइए, दिमाग लगाइए, इतना पढ़ लिए कुछ तो आइडिया होगा, लगा होगा अभी तक, उस पर से बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए, सोचिए, खुद को जवाब दीजिए। चलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा data integrated and can be access by multiple programs. Next question है which of the following is drawback of DBMS. Drawback बताना, निगेटिव चीज़ बताना है कि क्या है डीबीएमएस का। देखिए improvement data, backup and recovery, complexity, maintenance of data integrity, क्या है सोचिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कॉम्प्लेक्सिटी। नेक्स्ट है in which of the following database are used, in which of the following database are used. Database किसमें यूज होता है? Banking में, सेल्स में, फिनांस में, ऑल ऑफ द बताइए। ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, तो बता सकते हैं आप लोग। सभी में होता है, सभी में database, Banking सेक्टर में भी होता है, फाइनेंस में भी रहता है, सेल्स सारे रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए, import export, transporter details, seller, ये सारे क्या है, सब ये database का ही तो पार्ट है। फाइनेंस जितने भी हो गए, Banking तो है ही पूरा database पे ही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी कितना, थर्टी नाइन नंबर। इसमें देखिए क्या है, a database that contains table linked by common field is called. कोई भी टेबल है, लिंक है कॉमन फील्ड से, उसको क्या बोलेंगे? तो उसको हम लोग बोलेंगे रिलेशनल database, क्योंकि लिंक है, लिंक बन ही रहा है, रिलेशन बन ही रहा है, तो सिंपल सा लॉजिक लगाइए, इसको मारिए रिलेशनल database. आईबीपीएस क्लर्क 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है ये, और मेंस में भी पूछा गया है। ओरेकल देखिए आ गया ओरेकल, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओरेकल क्या है बताइए? तो ओरेकल कुछ नहीं है, आर डी बी एम एस है, यानी कि relational database management system Oracle. ये यहाँ पे डी बी एम एस में आर जुड़ गया, आर का मतलब होता है रिलेशनल, ध्यान रखिएगा। फिर आपका है set of possible data value is called, क्या बोलेंगे उसको? तो इसका सही जवाब होगा डोमेन। चलिए नेक्स्ट देखिए, the purpose of the primary key in a database is to, क्या है प्राइमरी की एक होता है, तो प्राइमरी की का पर्पस क्या है database में बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इसको। अगर ये जिसको अगर जो डिटेल में database पढ़ते हैं उनके लिए सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ ये होता है कि प्राइमरी की और सेकंड, एक प्राइमरी की होता है और एक चलिए मैं याद नहीं आ रहा हूँ, एक और होता है। अगर वो दोनों का कंसेप्ट समझ में आ गया तो आपका समझिए वो database समझ में आ गया। तो सबसे ज़रूरी यही रहता है। तो प्राइमरी की क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यूनिक, यूनिकली आइडेंटिफाई अ रिकॉर्ड। ठीक है, क्या होता है, रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In case of entity, in case of entity integrity the primary keys में भी क्या है प्राइमरी की, तो इसका सही जवाब होगा आपका नॉट नल। प्राइमरी की क्या है, नल नहीं होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है in files there is a key associated with each record. क्या बोल रहा है, फाइल्स में क्या है, देयर इज अ की, कोई की है एसोसिएटेड है each record which is use to differentiate among different records. For every file there is at least one set of keys that is unique, such keys. तो ऐसे की को हम लोग क्या बोलेंगे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझने का प्रयास कीजिए, पॉज करके आप पढ़ सकते हैं क्वेश्चन दोबारा। इसका करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ, ये हो जाएगा आपका प्राइमरी की। देखिए मैं बोला ना कि अगर प्राइमरी की का कंसेप्ट आपको समझ में आ गया तो समझिए कि आधा database आपका समझ में आ गया। Next, which of the following types of table, क्या बोल रहा है, types of table constraints will prevent the entry of duplicate row. मतलब क्या प्रिवेंट करता है डुप्लीकेट रो, मतलब बार बार एक ही चीज़ नहीं भरने से, तो उसको प्रिवेंट करता है, मतलब रोकता है, तो वो क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा इसका प्राइमरी की। देखिए कितना बहुत ज़्यादा ही फंक्शन है इसका प्राइमरी की का।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the particular field of record that uniquely identify each record is called the. क्या बोल रहा है, कोई पार्टिकुलर फील्ड है ऑफ रिकॉर्ड, रिकॉर्ड का, वो क्या कर रहा है, यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा है ईच रिकॉर्ड इज कॉल्ड, तो उसको क्या बोलेंगे, तो इसका सही जवाब होगा प्राइमरी फील्ड। नेक्स्ट है, अ, फिल इन द ब्लैंक्स है, इसमें आपको फिल करना है। तो इसके देखिए, हाँ देखिए प्राइमरी की था, देखिए यहाँ पे मिल गया, हाँ, आपको पता चलेगा। अब बोल रहा है is a primary key of one field that also appear in another field. देखिए अभी तक हम लोग, अ, मतलब ऐसा प्राइमरी की जो एक फील्ड के, अ, अ, फाइल के अलावा दूसरे फाइल में भी अपीयर हो, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो उसको हम लोग बोलेंगे इंपॉर्टेंट, यही मैं बोल रहा था उसमें फॉरेन की बोलते हैं उसको, ठीक है। तो ये प्राइमरी की और फॉरेन की का कंसेप्ट समझ में आ गया आपको, तो आपका वो कैसे हैंडलिंग होता है डेटा, यानी कि मैनेजमेंट कैसे होता है वो आपको समझिए, फिफ्टी, मोर देन फिफ्टी परसेंट आपको क्लियर हो जाएगा। तो यही समझना है इसमें आपको, ज़्यादातर प्राइमरी की और फॉरेन की का ही कंसेप्ट होता है, उसके अलावा फिजिकल की और लॉजिकल की भी है, लेकिन मेनली रूप से ये दोनों को समझना रहता है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा क्या बोल रहा है, फॉरेन की, चलिए लिख देता हूँ, foreign key is a primary key of one file that also appear क्या होता है अनदर फाइल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, इसमें पूछा गया आपसे फिल इन द ब्लैंक्स करना है, is an invalid type of database key, क्या है ये इनवैलिड है, तो जितना दिया गया इनवैलिड है, ये कोई database का, अ, टाइप नहीं है ये की का, तो इसका सही जवाब हो जाएगा स्ट्रक्चरल प्राइमरी की, ये कोई नहीं है, ये गलत है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाकी एटॉ-, एटॉमिक प्राइमरी की है, प्राइमरी की है, कंपोजिट प्राइमरी की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, key to represent relationship between tables is called, तो इसका सही जवाब होगा फॉरेन की। नेक्स्ट है doctor E F Codd represent, uh, rules that a database must obey if it has to be considered truly relational, तो इसका सही जवाब हो जाएगा 12। क्या बोल रहा है, doctor E F Codd represent 12 rules, मतलब 12 रूल्स दिए that database must obey if has to be considered truly relational. अगर ट्रूली रिलेशनल है तो ये 12 रूल्स को वो मतलब करना पड़ेगा उसको फॉलो। तो ये इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि कोई भी अगर जो भी इनसे रिलेटेड, जैसे साइंस में साइंटिस्ट होते हैं वैसे ही कुछ अगर रूल किसी के द्वारा दिया गया है, थ्योरी दिया गया है, तो वो एक computer के लैंग्वेज में इंपॉर्टेंट हो जाता है। ध्यान रखिएगा ई एफ कोड को ध्यान रखिएगा, और रूल कितना था तो 12, ये दो, दोनों, अ, याद रखिएगा, नाम और कितने रूल दिए थे। अब लॉजिकल स्कीमा क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एस बी आई पी ओ में पूछा गया है। लॉजिकल स्कीमा किसको बोलते हैं, ये थोड़ा एकदम प्योर database का हो गया क्वेश्चन।
तो इसका सही जवाब होगा, देखिए is a standard way of organizing information into accessible part. Simple सा कुछ नहीं, जो एक्सेस करना है उसको एक तरह से ऑर्गेनाइज करना उसको बोलते हैं लॉजिकल स्कीमा। स्कीमा मतलब एक तरह से स्कीम किस तरह से अरेंज करना, ठीक है। नेक्स्ट है data duplication wastage the space. क्या बोल रहा है कि डेटा अगर कोई डेटा डुप्लीकेट एक ही डेटा है तो क्या ऑब्वियस सी बात है स्पेस को वेस्ट करेगा, but also promotes a more serious problem called. तो स्पेस को तो वेस्ट करेगा, उसके बाद उसके अलावा और भी सीरियस प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो वो प्रॉब्लम जो क्रिएट करेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो उसको हम लोग बोलेंगे, ध्यान रखिएगा, डेटा इनकंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंट है ही नहीं डेटा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है when data changes in multiple list and all list are not updated. क्या बोल रहा है, व्हेन डेटा चेंज कर देते हैं मल्टीपल लिस्ट में, all data are not updated, this cause, change तो कर दिया लेकिन अपडेट नहीं किए। ये चेंज करना और अपडेट करना एक कंसेप्ट है database के, database सिस्टम में। तो बोल रहा है कि database चेंज तो कर दिया मल्टीपल लेकिन अपडेट नहीं किया, तो क्या होगा, तो क्या होगा बताइए, सोचिए। तो इसमें क्या होगा, डेटा इनकंसिस्टेंसी हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चलिए कुछ ही क्वेश्चन और बचा है, पूरे सेशन पे बने रहिए पूरा, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको यहीं से बेनिफिट मिलेगा। ज़्यादा मैं बोलता नहीं हूँ और इधर उधर की बातें भी नहीं करता हूँ, बस सीधा पढ़ाई कीजिए आप, ठीक है। Which database language is use to access data is existing database. क्या बोल रहा है, which database language is use to access, कौन सा database लैंग्वेज यूज करेंगे डेटा को एक्सेस करने एग्जिस्टिंग database से जो पहले से है, तो बताइए इसका सही जवाब हो जाएगा डीएमएल। डीएमएल का यूज करेंगे। अब डीएमएल का फुल फॉर्म आप लोगों को पता है, बिल्कुल बताइए, नहीं पता है तो सर्च कीजिए, बताइए, थोड़ा सा मेहनत आप लोग भी कीजिए। नेक्स्ट है ईआर डायग्राम, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। ER diagram is a graphic method of presenting. क्या ग्राफिक मेथड, क्या प्रेजेंट करने के लिए ईआर डायग्राम पूछा गया क्वेश्चन बहुत बार, यहाँ पे तो क्लर्क में पूछा गया, इसके अलावा भी आपको जहाँ पे भी computer सेक्शन रहता है और database है तो ये ईआर डायग्राम के बारे में पूछा जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये database का, ध्यान रखिएगा। तो इसका सही जवाब है entity classes and their relationship. Next है ER diagram is entity set are represented by, किसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसका सही जवाब होगा रेक्टेंगल से। फिर है in ER diagram attributes are represent, जो एट्रीब्यूट्स रहेंगे उसके, उसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसको करेंगे इलिप्स से। ये देखिए ये सब शेप है, जैसे रेक्टेंगल हो गया, ये इलिप्स हो गया, कुछ इस तरीके से। फिर है आपका ER diagram relationship type of represented by, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा diamond. Next an entity set that does not have sufficient attribute to form a primary keys, तो इसका सही जवाब होगा वीक एंटिटी सेट। नेक्स्ट है relationships can be divided into, relationship को कितने में डिवाइड करते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ऑल ऑफ द अबव, यानी कि one to one, many to one, one to many, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपके जितने भी साठ क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट database के, मैं उसको आपके लिए बहुत ही सिंपल वे में आपके लिए प्रेजेंट किया हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा और आपकी तैयारी में मेरा एक छोटा सा योगदान है, तो इससे आप फ़ायदा उठाइए। और सेशन को अगर एक बार में पूरे क्वेश्चन नहीं समझ में आया, बार बार देखिए, और ज़्यादा कुछ समझना भी नहीं है, समय बहुत कम है, आप क्वेश्चन देखिए और उसका आंसर देखिए। और ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है, competitive exams में कोई आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग नहीं करना है। चलिए तो बस इस सेशन में इतना ही, बहुत जल्द, और ज़्यादा चैप्टर अब बचा भी नहीं है, कितना बचा है मैं देख लेता हूँ। इसमें अभी बचे हैं आपके कुल टोटल इस बुक में चैप्टर थे फोर्टीन, और ये चैप्टर नंबर कितना था, ये इलेवन था। तो चलिए यानी कि बारह, तेरह, चौदह, तीन चैप्टर बचा है जो कि बहुत जल्द आपको करवा दिया जाएगा। और उसके बाद हम लोग कुछ Practice Set कर लेंगे और अलग से फिर लगेगा तो कुछ ऑब्जेक्टिव फॉर्म में आपको क्वेश्चन करवा दिया जाएगा। और इतना को ही आप बार बार revision कीजिए, इससे बाहर आपको कुछ नहीं पूछेगा। एक दो कुछ पूछ भी लिया तो उसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं देना है, और भी सब्जेक्ट आपको कवर करना है। तो computer में इतना कर लीजिएगा, आपका मैक्सिमम क्वेश्चन कवर हो जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। पढ़ते रहिए और पढ़ते रहिए।